हेलो बच्चो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर नैच्रल वेजिटेशन एड वाइल ड्राइप रिसोर्सेज बच्चो नैच्रल वेजिजेशन आज कल जितने भी तरह के प्लांट सारी तरह के प्लांट्स जो है वह या तो नेच्रल होते हैं या मॉडिफाइड होत है तो वाइल ड्राइप का मतलब है सारे प्लांड्स अनीमाल बर्ड और्गेनीजम जो की उनके नेच्रल हैविटेट में रहते हैं वह वाइल ड्राइप है, केवल आर्थ का बायोष्फेर ही नेच्रल वेजिटेशन और वाइल ड्राइप को सपोर्ट करता है एं इस पांडेंट भी है एज गूसरे पर अपने सर्वाइवल के लिए तो जो ऑर्गेनिजम्स और उनके फिजिकल इन्वार्मेंट के बीच का जो इंटरेक्शन है पर्टिकुलर एरिया में उसको इकोसिस्टम होलते हैं उससे एनिमल्स को शेल्डर मिलता है जो की सोयल को इरोजन स हो चाहिए होती है and they give us fruit, gums, medicines और बहुत सारे प्रोटेट्स इंसेक्स जैसे की bees, butterfly यह पॉलिनेशन में help करते हैं, bees से हमें honey मिलता है, silkworm से silk मिलता है इस तरह से सारे जानवर बड़े, छोटे हमारे एकोसिस्टम में balance मेंटेन करते हैं फिर डिस्टिबिशन ऑफ नेटरल व major vegetation type जो है हमारे world में उनको जो group पी अगया है, वो हैं जैसे forest, grassland, stock और प्रोटा, सबसे पहले forest के बारे में पढ़ते हैं, forest को हम cluster of trees growing close together की तरह डिस्क्राइब कर सकते हैं, तो कुछ पेड़ जो होते हैं, जब एक दूसरे के इतने पास-पास grow हो जाते हैं, कि उनके जो top प के नीचे तक नहीं आपाती है, और वो इतने होट और humid climate में grow होते हैं, ज्यादे तर जो होते हैं, इंपोर्टे नेचरल जो हैं, वो इतने इंपोर्टेंस जो हैं, उसको की वज़े से उनने green gold के नाम से भी जाना जाता है, और वो वर्ड का land area का लगबग एक तिहाई तीन हिस्सों में divide कर सकते हैं, forest of tropical region, तो tropical forest जो होते हैं, वो evergreen और deciduous trees होते हैं, और ये forest मोटे और mostly equator के नजदिक वाले area में पाए जाते हैं, क्योंकि as there is no particular dry season, तो इनके जो चोड़ी चोड़ी पत्या होती हैं, वो इनको जड़ती नहीं हैं और एक साथ रहती हैं, that is why they are called ever forest, इसके बाद forest of temperate region होते हैं, तो temperate region होते हैं, winter सार उन्हा पर जो सर्दियां होते हैं, mild होती हैं, rainfall moderate होते हैं, forest में जंक्री, शब, बुशी सब होते हैं, जो की कम growth वाले होते हैं, तो ये forest जो होते हैं, दोनों तरह की hard और soft दोनों लकडियों वाले पेड़ी यहां पर होत जो होते हैं, forest में वो पाई जाती हैं, forest of the taiga region, तो taiga एक Russian word है, जिसका मतलब है pure and untouched, तो ये spectacular forest हैं, जो की broad belt में पाई जाते हैं, 50 degree north और 70 degree north में, और ये forest जो होते हैं, higher latitude में भी देखे गई हैं, और ये जेल्ट में area आते हैं, जो की Alaska, Southern Canada ये area में पाई जाते हैं, इसके बाद ये पेड़ जो होते हैं, बहुत लंबे होते हैं, और इनकी wood soft होती है, evergreen type की होती है, और ये पेड़ की जो लकड़ी होती है, वो pulp बनाने के काम आती है, या paper, newsprint, furniture, toy लकड़ बनाने के काम में आती ह grasslands, तो वो area जो की कम rainfall receive करता है, पेड़ों के बीच में grow हो जाते हैं, उसको grassland बोलते हैं, और ये areas लंबे और tall grasses होते हैं, जो की wild stretches of land पे, tropical grassland, इनको सवाना भी बोला जाते हैं, और ये equator की side में होते हैं, which extend till the tropics, और इनको different names से पुलाया जाते हैं, लग-अलग हिस्सों मे जैसे कि अमेरिका में इसे parkland बोलते हैं, वेंजुलिया और कोलॉंबिया में इसको लेलून्स बोलते हैं, जबकि ब्राजील, अर्गनी और अर्जेंटीना में इनको campus बोला जाता है, temperate grassland, तो ये जो grassland हैं, ये middle latitude के होते हैं and interior part of continents होते हैं, और ये area जो होते हैं, इनका almost level tree-less plane होते हैं, जो कि 40 degree से 55 degree latitude के hemisphere में situated होते हैं, और ये grassland को अलग-अलग नामों से पुलाते हैं, अलग-अलग इस्टीथ बोलते हैं, यूरोप में, प्रेयरी बोलते हैं, नॉर्थ अमेरिका में, बंपास में, साउथ अमेरिका में, वेल्ट्स इन साउथ अपरिका and डाउ आउस्ट्रिलिया, श्रब्स, जो ये जो होती हैं, बहुत छोटे बुशी फ्लांट होते हैं और इस तरह के फ्लांट्स में, बहुत सारी ब्रांची उती हैं, जो कि उसके बेस्टियम के बेश से निकल जाती हैं, जैसे कि रोज और इन डेज़ट वेजिटेशन, तो आफरिका में कलहरी, चील में, अटकामा, नॉर्थ अमेरिका में सोनरन, इस तरह से ये पाए जाते हैं, अब कंजर्वेशन ओफ नेच्रल वेजिटेशन, तो बच्चों, हम पहले ही सीख चुके हैं कि जंगल की यूस्पूलनेस के बारे में, तो अनफोर्चनेटली आदमी उ कुछ स्टेप्स फोलो करके हम उनको कंजर्व कर सकते हैं, जैसे मासीव एबफोरेस्टेशन प्रोग्राम शुट भी लॉंच तो कवर लार्ज एरिया ओफ लैंड विद अप्रोप्रेट टाइप फोरेस्ट इसके बाद इंडिस्क्रिमिनेट फिलिंग और ट्रीज इन दफ फोरेस्ट शुड वी स्टॉप्ड शुटेबल इस्टेप लेने चाहिए फोरेस्ट में आग को प्रोटेक्ट करने फोरेस्ट को बचाने के लिए आग से ग्रेजिंग ऑफ एनिमल को कंट्रोल करना चाहिए उसके बाद फोरेस्ट लैंड शुड नॉट बी यूज़ पर इन्वार्मेंटल बैलेंस यदि रिलेटिव नंबर ऑफ इस्पीसिस डिस्ट नहीं है लेकिन हुमन एक्टिविटीज की वज़े से यह बहुत बुरी तरह से नेट्रल हैबिटेट जो हैं डिस्टब हो रहे हैं तो ड्यू टू इंडिस्क्रिमिनेंट हंटिंग फॉर एकोन यह एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे एकोसिस्टम का और उनकी एक्जिस्टेंस भी बहुत ज्यादे इंपॉर्टेंट है हमारे एंवार्मेंट में बैलेंस मेंटेन करने के लिए तो विदिन दा हैबिटे प्लांट और अनिमल जो होते हैं अपने ही तरह का जीवन जी पॉक्सिस बीर्स क्रेंज यह टेंपरिट एरिया में और फर बीरिंग एनिमल जो होते हैं जैसे पोलर बियर मस्करसंट यह टुंडरा रीजन और टाइडा में पाए जाते हैं यूरोप में यूरोप में लिमिटेड वाइल डाइफ है जो कि जादे तर जंगल महां पर क्लि इस कंटिनेंट में पाए जाते हैं नौर्थ अमेरिका में बहुत ज्यादा थंडा क्लाइमेट होता है तो इस तरह से अनिमल्स जो होते हैं मोटे पर वाले होते हैं अपने आपको गम रखने के लिए जिसे रीन बियर आर्क्टिक फॉक्सिस मस्क्स और यहां पर पाए जात तो क्लाइमेट फैक्टर्स जैसे की फ्लाइड लैंड्सलाइड सुनामी फॉरस्ट्री इनकी वज़े से डिफोरेस्टेशन कंस्ट्रक्शन और हंटिंग ऑफ एनिमल पर देर हाइड डैमेज टो अवर वाइड लाइफ और उनके हैबिटेट को नुकसान पहुचा रहे हैं तो कुछ स्टेप्स फोलो करने चाहिए वाइड लाइफ को कंजर्ब करने के लिए जैसे इलिगल हंटिंग और ट्रैपिंग ऑफ एनिमल शुट भी प्रोहिप्टिड बना होना चाहिए गवर्मेंट को कुछ बनाने चाहिए हंटिंग को रेर करने के लिए या एंडेंजर अनिमल को बचाने के लिए एक्सपोर्ट ऑफ एनिमल प्रोड़क्त जैसे कि टाइगर पैंथर इसकीन और बोंट उनको रोका जाना चाहिए पनीशेबल होने चाहिए उनके लिए नियम बनने चाहिए और नेशनल पार्क और सेंचुरी इसको इस्टबलिश होना चाहिए य तरह से कि आए जाए जाना चाहिए